संदेश दिया। देखिए हमारे संवाददाता जमील अहमद की ये ग्राउंड रिपोर्ट।
बहन का प्यार और रक्षाबंधन का त्यौहार, इससे खूबसूरत त्यौहार और इससे खूबसूरत रिश्ता कुछ नहीं हो सकता। आज रक्षाबंधन है और हमारी मौजूदगी जो है बनारस में, आप तस्वीरों में देखिए तमाम यहाँ पर हिंदू और मुस्लिम महिलाएं राखी बांधी हुई हैं पेड़ को और उनके साथ उनके भाई लोग भी हैं, तमाम लोग हैं, उनसे बातचीत करेंगे। आप देखिए कि पर्यावरण बचाने के लिए बहनों ने आज पेड़ों पर राखी बांधा है। सबसे पहले आपका नाम जानना चाहेंगे जी, आप बताइए क्या नाम है?
हुस्ना बेगम।
हुस्ना जी, आप ये बताइए कि आज रक्षाबंधन यानी भाई बहन का त्यौहार है और आप लोग भी आज त्यौहार मना रही हैं और पेड़ों पर भी आपने राखी बांधा है।
जी, हमने पेड़ों पर राखी बांधा है पर्यावरण को बचाने के लिए, क्योंकि इतने समय प्रदूषण इतना बढ़ गया है कि जगह-जगह लोग पेड़ काट रहे हैं, घर बना रहे हैं। इसीलिए हम लोगों को पर्यावरण की ज़्यादा ज़रूरत है, ऑक्सीजन की ज़रूरत है, जो कि कोई सोचता नहीं है जल्दी। इसीलिए हम लोगों ने राखी बांधी है पेड़ों को कि कम से कम हम लोगों को ऑक्सीजन मिलेगा, हम लोग का पर्यावरण अच्छा रहेगा। इसीलिए आज हम लोगों ने एक राखी बांधी है।
आप क्या बता बोलना आप बताइए क्या कहना चाहेंगे?
आज भाई बहनों का त्यौहार है तो हर बहन अपने भाई को राखी बांधने के लिए जाती हैं। तो आज हम लोगों ने पेड़ को भी राखी बांधा, बहुत अच्छा लगा क्योंकि ऑक्सीजन वेंटिलेटर बहुत ज़रूरी है। तो अब इससे ज़्यादा।
आसिफ भाई, आप ये बताइए कि सभी बहनों को लेकर आप यहाँ पर बेनिया पार्क में हैं और ऑक्सीजन को जिस तरह से पर्यावरण को लेकर लगातार हर आदमी चाह रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाए जाए और पेड़ों पर आपने राखी बांधा और बनवाया भी।
देखिए, पूरा देश परेशान है पर्यावरण को लेकर। देखिए, पिछली बार कितनी गर, आज भी देखिए गर्मी पड़ रही है, अगस्त का महीना चल रहा है, तो हर घर में चूँकि हमारी सरकार भी चाहती है, मोदी जी भी चाहती है, योगी चाहती है, सरकार बराबर ये प्रयास कर रही है कि लोग मकान तो बनवा रहे हैं लेकिन पेड़ नहीं लगा रहे हैं। तो आज बड़ा अच्छा सा वो था, एक संदेश था बनारस से देना चाहते हैं पूरे हिंदुस्तान को कि अपने घेर घर के आगे एक पेड़ लगाएं। जिस तरह बहन भाई को राखी बांध के संकल्प लेती है कि हमारी रक्षा कीजिए, तो आज बहनों ने पेड़ों को राखी बांधी है और ये संकल्प लिया है कि हम इसको भी इस तरह भाई की तरह पालेंगे, इनको पानी देंगे, क्योंकि पेड़ बहुत ही जीवन के ज़रूरी है। और ये बहुत अच्छा संदेश पूरे बनारस से पूरे देश को जाएगा कि हर कोई ये सोचे कि अपने घर के आगे एक पेड़ जरूर लगाएं।
बिल्कुल, देखिए तमाम लोग यहाँ पर थे जो हिंदू बहनें भी थी, मुस्लिम बहन भी थी और भाई भी थे। उन्होंने एक जिम्मेदारी ली है कि पेड़ की रक्षा करना है, पेड़ों पर राखी बांधकर उसकी हिफाजत करना है। तो वाराणसी से ये बेहद ही खूबसूरत तस्वीर इंडिया न्यूज़ आपको दिखा रहा है। वाराणसी से जमील अहमद, इंडिया न्यूज़।